नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्काई सामान्य अध्ययन में। दोस्तों, हम लोग देखते हैं चार अक्टूबर 2018 के महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स। दोस्तों देखिएगा, इसमें पहला करेंट अफेयर्स है एशियाई खेलों में मरियप्पन, जी हाँ मरियप्पन थंगावेलू होंगे भारतीय दल के ध्वजवाहक। और आपको बताते चलें दोस्तों, एशियाई जो पैरा खेल हैं वो जकार्ता में आयोजित होंगे, यानी इंडोनेशिया जकार्ता में 6 से 13 अक्टूबर के मध्य। तो याद रखिएगा दोस्तों, एशियाई पैरा खेलों में भारतीय ध्वजवाहक कौन होंगे? मरियप्पन थंगावेलू। और दोस्तों ये किस खेल से संबंधित हैं? ये हाई जंपर हैं। जी हाँ दोस्तों, हाई जंपर हैं मरियप्पन थंगावेलू, जिन्होंने कि 16 ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था, तो वो एशियाई पैरा खेलों के लिए ध्वजवाहक होंगे। चलिए अगला देखते हैं दोस्तों, लेज़र तकनीकी को विकसित करने के लिए 2018 का भौतिक का नोबेल तीन लोगों को दिया गया है। पहले इसमें आर्थर एस्किन यूएसए, दूसरे हैं गेरार्ड मोरो फ्रांस के, और तीसरे तीसरी साइंटिस्ट हैं इसमें डोना स्ट्रिकलैंड कनाडा की। और दोस्तों आपको बताते चलें, डोना स्ट्रिकलैंड को इस बार भौतिक का नोबेल दिया गया है। साथ ही साथ 55 वर्षों के बाद ऐसा हुआ है कि किसी महिला को भौतिक का नोबेल दिया गया है। और आप ये भी याद रखिएगा, डोना स्ट्रिकलैंड भौतिक का नोबेल प्राप्त करने वाली तीसरी महिला बनी है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला देखते हैं। केरल के मशहूर वायलिन वादक बाला भास्कर का हाल ही में निधन हुआ। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसमें क्वेश्चन ऐसे बना सकता है आपका कि बाला भास्कर जिनका हाल ही में निधन हुआ वो संबंधित हैं तो वायलिन वादक। जी हाँ दोस्तों, बाला भास्कर किससे संबंधित हैं? वायलिन वादक। चलिए अगला देखते हैं दोस्तों, दुनिया को स्वच्छ बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फोर पी मंत्र जो है दिया है। और इस फोर पी में जो फोर पी का मतलब है, पहले पी का मतलब पॉलिटिकल लीडरशिप, दूसरे पी का मतलब पब्लिक फंडिंग, और तीसरे पी का मतलब पब्लिक पार्टनरशिप, जबकि चौथे पी का मतलब पीपल पार्टिसिपेशन। जी हाँ दोस्तों, तो ये फोर पी मंत्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिया गया है। और दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को स्वच्छता के लिए भी हाल ही में कौन सा अवार्ड दिया गया है यूएनओ के द्वारा। चले आगे देखते हैं दोस्तों, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने विश्व शांति स्मारक, जी हाँ दोस्तों, विश्व शांति स्मारक का उद्घाटन पुणे में किया है। तो याद रखिएगा, विश्व शांति स्मारक का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? पुणे में किया गया। और किसने किया दोस्तों? वेंकैया नायडू ने किया। ठीक है दोस्तों, अगला देखते हैं। पीटीआई यानी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया का अध्यक्ष एन रवि को बनाया गया है। और दोस्तों पीटीआई उन्नीस सौ सैंतालीस में पंजीकृत हुई, जिसने अपना कार्य उन्नीस सौ उनचास से करना शुरू किया। और पीटीआई के वर्तमान जो सीईओ हैं वो है श्री वेंकटेश। तो ये भी आप याद रखिएगा, श्री वेंकटेश। जबकि पीटीआई के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? एन रवि को बनाया गया है। चलिए दोस्तों अगला देखते हैं।
भारतीय मूल के अर्थशास्त्री गीता गोपीनाथ को आईएमएफ की अर्थशास्त्री के लिए नामित किया गया है। जी हाँ दोस्तों, गीता गोपीनाथ को जो कि भारतीय मूल के अर्थशास्त्री हैं, उनको आईएमएफ ने अपने अर्थशास्त्री के लिस्ट में यानी अपनी अर्थशास्त्री के रूप में नामित किया है। और दोस्तों याद रखिएगा, आईएमएफ की जो स्थापना है वो 1945 को हुई थी और आईएमएफ का जो हेडक्वार्टर है वो वाशिंगटन डीसी में है। जी हाँ दोस्तों, कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी में है। जबकि आईएमएफ के वर्तमान प्रबंध निदेशक क्रिस्टिन लोगार्ड हैं। जी हाँ दोस्तों, कौन है? क्रिस्टिन लोगार्ड। ठीक दोस्तों, तो याद रखिएगा। तो ये रहे कुछ महत्वपूर्ण चार अक्टूबर के करंट अफेयर्स, इनको आप आराम से नोट कर लीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं फिर दूसरे करंट अफेयर्स के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।